जालोर में NDRF और SDRF की टीमों ने बाड में फसे 60 से जादा लोगों को सुरक्षित बचा लिया वहाँ विपर जॉय तूफान की वज़े से लगातार चार दिनों से मुसलादार बारिश हो रही है जिसकी वज़े से कई लाकों में बाड आ गई और उसमें सैकनों लोग फंस गए इस बीच NDRF और SDRF को जालोर के विशनगड में एक साथ देड़ सो लोगों के बाड में फसे होने की खबर मिली इसी तरह जालोर के कुछ दूसरे इलाकों में भी भारी बारिश ने तबाही मचाई और ऐसा ही हाल राजस्तान के चितोडगड का भी दिखा वहां भी इतनी बारिश हुई कि कई लाकों में हाहकार मच गया क्योंकि वहां आस्मान से इतना पानी बरसा कि कई लाके डूब गए शेहर की तमाम सड़कों पर पानी का कबजा हो गया ऐसे में गाड़ियां तो किसी तरह निकल गई लेकिन पैदल चलने वालों की मुसीबत बढ़ गए वहीं अजमेर में भारी बारिश के वज़े से बिगड़े हालात के बीच कुछ लोग जान जोखिम में डालकर मचलियां पकड़ते नजर आए लगातार हुई बारिश से वहां की आना सागर जील में पानी का स्तर इतना बढ़ गया कि वो नहरों के जरीए कई इलाकों तक पहुंचने लगा लेकिन कुछ लोग पानी के तेज बहाव में ही मचलियां पकड़ने लगे अजमेर के ही एक दूसरे इलाके में भारी बारिश के बाद पानी सेलाब की तरह सड़कों पर बहने लगा जिसमें कुछ लोग बहते बहते बच गए कई गाडियां उस सेलाब में फसकर जहां तहां रुक गई जिससे पूरा अजमेर जिला बारिश के पानी में डूप गया चारों तरफ पानी का कबजा हो गया सड़कों पर गाडियों के पईये डूप गए जगजगा गाडियां फस गए दिन भर बादल चाय रहने की वज़े से साफ साफ दिखना तक बंद हो गया ऐसी स्थिती में लोगों ने दिन में भी अपनी गाडियों के हेडलाइट आउन रखी लेकिन सबसे बुरा हाल अजमेर के निचले इलाकों का हुआ जहां कई घरों में बारिश का पानी गुस गया जिससे लोग अपने ही घरों में कैद हो गए पानी भरने से गाडिया निकालने में भी लोगों के पसीने चूड गए पैदल चलने वालों की हालत और खराब हो गई भारी बारिश की वज़े से कुछ जगों पर मकानों की छटे में गिर गई और आजिस्सान के बार मेर में भी भारी बारिश ने कहर पर पाया वहाँ इतनी तेज बारिश हुई कि कई लाकों में बार जैसे आलात बन गए जिससे कई गावों का संपर्क पूरी तरह तूड गया लोग जहां थां फस गए क्योंकि उनके निकलने के सभी रास्तों पर पानी भर चुका था ऐसे में SDRF की टीमों ने कई लाकों में अभियान चला कर लोगों का रेस्क्यू किया बार जैसी स्थिती में फसे लोगों को निकाल कर राहत दल की टीमों ने उन्हें सुरक्षित जगों तक पहुँचाया ये मुहिम लगातार जारी रही क्योंकि बार्ण मेर के कई लाके बारी बारिश की वज़े से डूब गए बड़े-बड़े अधिकारी भी दिन भर रेस्क्यू ऑपरेशन से जुड़े रहे क्योंकि वहां बहने वाली सुकड़ी और लूनी नदी का जलस्तर इतना बढ़ गया कि उसने आसपास बसे कई गाउं को डुबो दिया रहात और बचावदल का अभियान दिन के साथ-साथ अंधेरा होने पर भी जारी रहा राजिस्तान के पाली में भारी बारिश की वज़े से गाउं टापू में तब्दिल हो गए जिसकी वज़े से SDRF की टीम को ना उसे रेस्क्यू करना पड़ा पाली में तेज वारिश के बाद वहां की एक नदी उपान पर आ गई जिसकी वज़े से रहायशी इलाकों में पानी घुज गया और लोगों के कच्चे मकान पूरी तरह तहस्नेयस हो गए वहीं पक्के मकानों को भी भारी नुकसान हुआ पूरी ये ढ़ानी पानी के अंदर डूबी है जहां देखेंगे जो छोटी छोटी जोटी जोंपडियां थी वो सुरक्षित नहीं रह पाई गाउं के चारों तरफ पानी भरने की वज़े से SDRF के टीम नाव से रेस्क्यू करने पहुंची बताया गया कि तेज बारिश की वज़े से नदी उफान पर आ गई और कई लाकों में 8 फीट तक पानी भर गया जिसकी वज़े से लोग अपने ही घरों में फस गए कई किलोमीटर का सफर करने के बाद गाउं पहुंची SDRF की टीम ने 9 से 25 लोगों का रेस्क्यू किया गाउंवालों ने बताया कि वो पिछले 36 घंटों से पानी में फसे थे और मदद का इंतिजार कर रहे थे उदर राजिस्तान के माउंट आवू में तुवान विपर जोई ने भारी तबाई मचा दी वाँ पिछले 3 दिनों से जारी मुस्तलाधार बारिश ने लोगों की परिशानी बढ़ा दी क्योंकि बाहरी बारिश के साथ चल रही तेज हवाओं में कई पेड़ धराशाई हो गए सड़क पर बड़े-बड़े पेड़ गिरने की वज़े से कई रास्ते बादित हो गए जिसकी वज़े से बाहर निकलने वाले लोगों को घंटों जैम में फसे रहना पड़ा तेज हवाओं ने कच्चे मकानों को तहस्नेस कर दिया किसी की जट रोड़ गई तो किसी कच्चे मकान की दीवार ही गिर गई जिससे कई लोग बेघर हो गए बेहसाब बारिश की वज़े से माउंट आवों के नदी नालों का जलस्तर भी बढ़ गया जिसकी वज़े से सडकों पर सैलाब बैता दिखा राजिस्तान के माउंट आवों में मौनसून से पहले अचानक आई ये तूफानी बारिश वहां गूमने आये परटकों के लिए मुसीबत का सबब बन गई जिसके बाद राजिस्तान के मुक्य मंत्री अशोक गहलोत ने बार परभावित जिलों का हवाई दोरा किया और बार से बिगड़े हालात की जानकारी लेने के बाद उससे परभावित लोगों को मुआवजा देने की घोशना भी की क्योंकि राजिस्थान में पहली बार मौनसून से पहले बार जैसे हालात पैदा हो गए और गुजराज से आए तूफान विपर्जोई ने राजिस्थान में हाहकार मचा दिया बारी बारिश के वज़े से राजिस्थान के बार मेर, पाली, राजसमंद, भीलवाडा और अजमेर के कई लाकों में बार जैसे हालात पैदा हो गए जिसके बाद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने तूफान से हुए नुकसान का जाइजा लेने के लिए बार प्रभावित इलाकों का हवाई दोरा किया और उससे प्रभावित हुए लोगों के लिए मुआवजे का एलान किया और राजिस्तान में लगातार होती मुस्लाधार बारिश के बाद मौसम विभाग ने उत्तर प्रदेश के कई जिलों में धूल भरी आंधी और बारिश का इलर्ट जारी कर दिया मौसम विभाग के मुताबिक उत्तर प्रदेश के 19 जिलों में अगले एक दो दिन में मौसम करवट लेगा और धूल भरी आंधी के साथ बारिश होगी मतलब ये कि पूर्वी उत्तर प्रदेश के जिलों में भीशन गर्मी और चिल चिलाती धूप और दो तीन दिन लोगों को परिशान करेगी मद्रदेश में तो बिपरजोय तूफान का असर दिखना शुरू भी हो गया वहां राजधानी भोपाल में जोरदार बारिश की वज़े से कई सड़के पानी में डूप गई जिससे लोगों की परिशानियां बढ़ गई सड़कों पर पानी भरने की वज़े से आने जाने वाले लोगों को मुश्किलों का सामना करना पड़ा मौसम विभाग के मताबिक राजिस्थान के करीब वाले मद्रदेश के कई जिलों में बेपरजोय तूफान का असर देखने को मिल सकता है इस दोरान गवालियर चंबल और उज्जेन में भी भारी बारिश का नुमान जताया गया